आप देखिए यह विडियो माया ट्यूटर पर मुफ्त कूपन कोड साइट पर बैनर में दिया गया है अभी पंजी करन करें फ्री में ओनलाइन क्लास लें हमारे देश में कई प्रतिभाशाली शिक्षन शिक्षक हैं प्रहिनिया और बेरोजगार बहुत कम दरों पर कक्षाएं लगाकर जीवन यापन करते हैं लेकिन जब कॉविड आया तो वे क्लास नहीं ले सके इतने सारे महान शिक्षन एप के आगमन के साथ कई ने अपने छात्रों को खोदिया है वेब साइट को बड़ी रकम में नहीं बनाया जा सका लेकिन इस प्रकार के होम ट्यूशन का उप्योग शिक्षक माया ट्यूटर्स डॉट कॉम पर बहुत कम मासिक दर पर कक्षाएं लेने के लिए कर सकते हैं यदि आप केवल एक बार वीडियो रिकॉर्ड करते हैं और इन कक्षाओं को सूची बद करते हैं तो आप अगले वर्ष फिर से इन कक्षाओं का उप्योग कर सकते हैं प्रोबोटिक्स के लिए कक्षाएं सूची बद होने के बाद बाद में कक्षाएं लेने की कोई आवश्यक्ता नहीं है साथ ही अब आप जूम एप और गूगल मीट के जरिये लाइव क्लासेज ले सकते हैं यह सब माया वेब पोर्टल के जरिये बड़ी आसानी से किया जा सकता है आपके छात्रों के अलावा अन्यदूर के छात्र इस पोर्टल के माध्यम से आपको धूण सकते हैं उन्हें अपना छात्र बनाएं और कक्षाएं लें एक और विशेशता यह है कि आपको बहुत सारे ट्यूशन छात्र मिलते हैं. इस युग में जहां शिक्षा एक व्यवसाय बन गया है या साबित करके कि शिक्षा केवल एक व्यवसाय नहीं है, अपने कोशल को साबित करें. बहतर आए प्राप्त करें. अधिक जानने के लिए यह वीडियो दे. नियमित ट्यूशन शिक्षकों के लिए महस 250 रुपय प्रतिमाह में ओनलाइन ट्यूशन लेने के लिए एक वैब पोर्टल तयार है. रोबोटिक्स कक्षाओं के माध्यम से आय अरजित करें. अगर आप सिर्फ एक बार क्लास लेते हैं, तो आपको बाद में क्लास नहीं लेनी पड़ेगी, बिना किसी की मदद के अभी देमो आजमाएं. के लिए आपको एक वैब साइट बनानी होगी. यह बहुत महेंगा है, लेकिन सामान्य शिक्षक इस वैब साइट के माध्यम से बहुत ही कम लागत में ट्यूशन ले सकते हैं. प्रोबोटिक्स क्लास क्या है? को बाद में ट्यूशन लेने की जरूरत नहीं है. अधिक जानकारी के लिए यह कैसे काम करता है? देखें. माया वेब पोर्टल पर मैं किन विशयों की ट्यूशन ले सकता हूँ? स्कूल पाथ्यक्रम, कॉलेज पाथ्यक्रम, पश्चिमी संगीत, करनाटक संगीत, संगीत वाद्ययंत्र, नृत्य, खाना बनाना, सिलाई चित्रकारी, पी एस्सी, बैंक प्रवेश कोचिंग, भाशा अध्ययन, आप लेखानकन, मनो विज्ञान, दर्शन. यह सब विशय जैसे सभी विशयों में कक्षाएं ले सकते हैं. शिक्षक छात्रों से फीस कैसे लेते हैं? फीस सीधे छात्रों से ली जानी चाहिए. इसके लिए शिक्षक के प्रोफाइल पर शुल्क भुगतान करने वाला बैंक खाता और पैमेंट वॉलेट क्यू आर कोड प्रदर्शित करने के विकल्प हैं. क्या मुझे माया ट्यूटर को छात्र शुल्क में से कोई कमीशन देना होगा? नहीं, इस वैब पोर्टल का उपयोग करने के लिए शिक्षकों से केवल किराया लिया जाता है. शिक्षकों से कोई अन्य शुल्क नहीं लिया जाता है माया पोर्टल के माध्यम से ओनलाइन ट्यूशन सुविधा की दर क्या है? माया बहुत कम मास से किराया लेती है अधिक जानकारी के लिए मूल्य देखें क्या मुझे भुगदान करने से पहले डेमो मिल सकता है? जी हाँ बिलकुल आपको साथ दिन का डेमो मिलेगा शिक्षकों के लिए डेमो प्राप्त करने के लिए क्या करें? यदि आप एक शिक्षक के रूप में पंजी करन करते हैं तो डेमो उपलब्ध होगा डेमो कितने दिनों में उपलब्ध होगा यदि आप एक शिक्षक के रूप में पंजी करन करते हैं तो आपको पहले साथ दिनों के लिए सभी सुविधाओं के साथ एक डेमो प्राप्त होगा मत भूलो यदि आप एक शिक्षक हैं तो केवल पहली बार शिक्षक के रूप में पंजी करण करें। यदि आप एक छात्र के रूप में पंजी करण करते हैं, तो आप इस पोर्टल पर पढ़ाने में सक्षम नहीं होंगे। शिक्षक का पंजी करण कैसे करें? डेमो कैसे प्रापत करें? अगर आप शिक्षक हैं तो यहां शिक्षक के रूप में पंजी करण करें. पहले इस फॉर्म को भरेन, नियम और शर्तने स्वीकार करें. रजिस्टर पर ख्लेक करें. अपने मेल पर जाने के बाद, माया ट्यूटर सक्रियन मेल खोलें. सक्रियन लिंक पर ख्लेक करें. मेंबर लॉगिन का चायन करने के बाद, अपना मेल आईडी और पास्वर्ट दर्ज करें और फिर लॉगिन करें. यहां, गूगल के साथ लॉगिन चुनें. देमो अब तैयार है. अपनी प्रोफाइल संपादित करें. यह विडियो देखें. अपना पार्थ्यक्रम और ट्यूल बनाएं. डेमो के बाद माया वेब पोर्टल का उप्योग करने के लिए शिक्षकों के लिए क्या दर है? खृप्या यह कीमत देखें. इस पोर्टल पर कितने पार्थ्यक्रम सूची बद किये जा सकते हैं? पार्थ्यक्रम असीमित के रूप में सूची बद किया ज जा सकता है. इस पोर्टल में कितने चात्रों को जोडा जा सकता है? आप असीमित चात्रों को जोड सकते हैं. क्या इस पोर्टल में लाइव क्लास लेने की कोई सुविधा है? आप यूट्यूब लाइव विडियो लिंक को सूची बद करके लाइव क्लास ले सकते हैं. अभ पार्थ्यक्रमों को सूची बद करने में मेरी सहायता कौन कर सकता है? एक बार शिक्षक बंजी कृत हो जाने के बाद, पार्थ्यक्रम की सूची कैसे बनाएं? पीडियेफ कैसे सूची बद करें और लाइव क्लास कैसे लें? इस पर हर जगह वीडियो होंगे. आएए इन वीडियो को देखें और पार्थ्यक्रम की सूची बनाएं. मैं एक छात्र हूँ. क्या मुझे माया पोर्टल पर शुल्क देना होगा? नहीं. यह छात्रों के लिए 100% मुफ्थ है. छात्र शिक्षक और पार्थ्यक्रम पा सकते हैं. लेकिन ट्यूशन फीज सीधे शिक्षकों को देनी होगी. मैं एक शिक्षक और एक छात्र के रूप में पार्थ्यक्रम कैसे ढूंड सकता हूँ? पार्थ्यक्रम का नाम शिक्षन विशय. संस्थान का नाम और स्थान के लिए यहां खोजें. यहां अपना मोबाइल नंबर या मेल आईडी दर्ज करें. स्थान दर्ज करें और खोजें. अब आप चैनित क्षेत्र में शिक्षक पा सकते हैं. यदि आपको इस क्षेत्र में शिक्षक नहीं मिलते, तो अन्य स्थानों के नामों से खोजें. वर्तमान शिक्षकों का वेब पोर्टल खोलें. अब आप इस शिक्षक का संपर्ख पता. वाट्सेप नंबर और पार्थ्यक्रम की जानकारी देख सकते हैं. यहां आप सीधे शिक्षकों के वाट्सेप पर चैट कर सकते हैं. यहां शिक्षक यहां मेल द्वारा ट्यूशन की जानकारी मांग सकते हैं. लेकिन अगर आप शिक्षक की जानकारी नहीं देख पा रही हैं, तो आपको पंजी करन या लॉगिन करने की आवश्यक्ता है एक रजिस्टर क्या है? लॉगिन क्या है? यदि आप इस वेब पोर्टल पर पहली बार जा रहे हैं, तो आपको पंजी करन करना होगा यदि आप एक छात्र हैं, तो आपको यहां एक छात्र के रूप में पंजी करन करना होगा मत भूलो, यदि आप एक छात्र हैं, तो केवल पहली बार एक छात्र के रूप में पंजी करन करें यदि आप एक शिक्षक के रूप में पंजी करन करते हैं तो आप इस पोर्टल पर अध्यान नहीं कर पाएंगे सबसे पहले छात्रों को यहां पंजी करन करना होगा इन सभी फॉर्म को भरें आपके मेल पर जाने के बाद माया ट्यूटर एक्टिवेशन मेल खोले एक्टिवेट लिंक पर खलेट करें रजिस्ट अब पूरा हो गया है अब आप अपनी मेल आइडी और पासवर्ट डाल कर लॉग इन कर सकते हैं चयान करें मेमब पहुझ अपनी मेल आईडी और पास्वर्ट से लॉग इन करें. या गूगल के साथ लॉग इन का चैन करें. उन विशयों और शिक्षकों को खोजें जिनकी आपको आवश्यकता है. इसके लिए यहां खोजें. मेle de Kip, ओोगए खनी जावचा. हुआाओ को खोजें. Gबिन एंग.2 और शिक्षक्ना मुपन्न goo O तर अर्ड़्ड्ड़ में गुझि निल कि निल मस्मर कि खोजें. 2 वkteषक्षक है lol झाल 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 झाल